आज से साड़े तिन सो वर्ष पुर्व जब छत्रपती सिवाजी महराज का राज्यापिशेक बहा था तो उसमें स्वराज की ललकार और राष्ट्रियता की जैजैकार समाही थी उन्होंने हमेशा भारत की एकता और अखंडता को सर्वो परिजट आज एक भारत स्वरेश्ट भारत के वीजन में छत्रपती सिवाजी महराज के विचारों का ही प्रतिविन देखा जाए परता हैं आप छत्रपती सिवाजी महाराज के समय देश की परिस्क्रितियों की कर्पना कर सकते हैं, सेंकडों वर्षों की गुलामी और आक्रमणों ने देश वाश्यों से उनका आत्मविश्वास छिल लिया था ऐसे समय में लोगों में आत्मविश्वास जगाना एक कठीम कारिय था लेकिन छत्रपती सिवाजी महाराज ने ना सिर्फ आक्रमण कारियों का मुखाबला किया बल्कि जन मानस में ये विश्वास भी पैदा किया कि स्वयम का राज सम्भव है उन्होंने गुलामी की मानसिक्ता को खत्व कर लोगों को राश्ट्र निर्मान के लिए प्रेरित किया मैं छत्रपती सिवाजी महाराज के चरणों में कोटी-खोटी नमन करता हूँ झाल